हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो डिफरेंट स्टेजेस होते हैं किसी भी Mine life cycle में, उनके ऊपर हम बात करेंगे। क्योंकि दोस्तों किसी भी मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए वेरियस प्रोसेस के थ्रू गुजरना पड़ता है। तो जो मॉडर्न Mining Methods है दोस्तों, उनके थ्रू जो Mine life cycle है उसको हमने फाइव मेन कैटेगरीज में डिवाइड किया है। पहला है दोस्तों Prospecting. तो दोस्तों Prospecting फर्स्ट स्टेज होता है किसी भी Mine life cycle का या मिनरल एक्सट्रैक्शन का। तो दोस्तों Prospecting का बेसिकली मतलब होता है जो हमारा ओर या मिनरल डिपॉजिट है उसको सर्च करना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है Exploration. दोस्तों Exploration सेकेंड स्टेज होता है Prospecting के बाद किसी भी Mine life cycle में। और दोस्तों इसके थ्रू हम मोर एक्यूरेटली पता करते हैं मिनरल डिपॉजिट का, उसके साइज का, उसके वैल्यू का, जो हमारे पास टेक्निक्स है उनका यूज़ करके। और दोस्तों अगर बात करें Prospecting और Exploration के बीच के डिफरेंस की, तो दोस्तों Prospecting में भी हम मिनरल्स को सर्च करते हैं, लेकिन Exploration में हम मोर एक्यूरेटली और बहुत अच्छे तरीके से सर्च करते हैं, और अच्छे टेक्निक्स का यूज़ करके उसके साइज और वैल्यू का पता करते हैं। ठीक है दोस्तों, Exploration के थ्रू हम ग्रेड, एक्सटेंट ये सब भी पता कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है दोस्तों Development. नेक्स्ट स्टेज है Development. तो दोस्तों जब हम मिनरल्स का पता कर लेते हैं कि वो मिनरल्स बेनिफिशियल है हमारे लिए, तो दोस्तों उसके बाद हम उस मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए एक ओपनिंग क्रिएट करते हैं। अगर Surface mining के केस में बात की तो ओपनिंग क्रिएट करते हैं, और अंडरग्राउंड केस में जो मेथड्स होते हैं वो सब यूज़ करते हैं दोस्तों। और इसमें हम मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करके उसको यूज़ में लाते हैं। तो दोस्तों Development के पहले हम जो हमारे लैंड्स और वाटर राइट्स है, मिनरल राइट्स, ये सब को परमिशन हमें लेना पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों Exploitation. तो दोस्तों exploitation fourth stage of mining होता है, जिसमें हम एक्चुअली में जो मिनरल्स है उसको बड़े क्वांटिटी में एक्सट्रैक्ट करते हैं दोस्तों। और दोस्तों जो मेथड्स यूज़ किए जाते हैं Exploitation में वो बेसिकली डिपेंड करते हैं जो मिनरल है, मिनरल डिपॉजिट है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर। साथ ही हम साथ ही हमें safety, technology, environmental concerns, economic और जियोलॉजिकल कंडीशंस को भी ध्यान में रखना पड़ता है। और जियोलॉजिकल कंडीशन की बात करें तो जैसे हम deep, shape, strength of the ore और सराउंडिंग रॉक्स, इन सब बातों पर हमें ध्यान रखना पड़ता है कि कौन से मेथड को हम यूज़ करेंगे मिनरल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। नेक्स्ट और हमारा फाइनल स्टेज है दोस्तों Reclamation. तो दोस्तों मोस्ट माइंस में Reclamation फाइनल स्टेज होता है और इसका इसमें दोस्तों हम मिनरल जो हमारा माइंस है दोस्तों उसको हम क्लोज कर देते हैं, जो हमारा मिनरल है उसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद। साथ ही हम रिकाउंटरिंग, रिवेजिटेटिंग और जो रिस्टोर करते हैं दोस्तों, हमारा जो लैंड, जो हमारा सॉइल है उसको वापस से रिस्टोर करते हैं। तो दोस्तों ये थे डिफरेंट स्टेजेस किसी भी Mine life cycle में। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.